तो मैंने अपने डिस्कॉर्ट में एक पोल रगा था जहां पे मैंने तुमसे पूचा था कि तुम्हारे लिए वनपीस का एपिक मुवमेंट कौन सा है और फिर तुम लोगों ने अपना एपिक मुवमेंट वोड किया था और उसी के हिसाब से मैंने ये लिस्ट बनाया है तो याँ वेलकम टू टॉ टॉप टैन एपिक मुवमेंट्स ओफ वनपीस तो याँ चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं अब यार इस सीन में वर्गो और लोग का फाइट होता है जहां पे वर्गो अपने पूरे बॉडी को हाकी से कवर कर लेता है ताकि लोग का कोई भी एटैक उसकी उपर काम ना करे बट सम्हाव लोग उसको एक ही ब्लो में काट देता है और इस प्रोसेस में पूरा पंख हजाड भी कट जाता है यहां पे लोग यह साबित कर देता है कि वो कोई मामूली बंदा नहीं है और उससे कोई ऐसे ही पंगा नहीं ले सकता इस सीन को मिले हैं टोटल 4 वोट्स और यह नमबर 10 पे आता है अब यार जो आइलेंड आर्क में जैक मिंक्स से ये बोलता है कि चुपचाप राइजो को हमारे हवाले कर दो और यार इसके रिप्लाइ में मिंक्स ये बताते हैं कि राइजो नाम का कोई भी बंदा यहां पर नहीं है और अगर वो लोग चाहे तो उसे वो लोग यहां पर ढूंड सकते हैं बट जैक उनपर अटैक कर देता है और यार यह जो फाइट रहता है वो लगभग 5 दिन तक चलाता और पांचवे दिन जैक उनपर एक पॉईजनेस वेपन का यूज करता है जिसके बाद मिंक्स वो फाइट हार जाते हैं और फिर अफकॉर्स जैक उनको बहुत तड़ पाता है मतलब इनोरासी और नेकोना मुसी का वो लोग पैर और हाथ तक काट देते हैं इन सब के बाद वहाँ पर स्ट्रो हैट्स आते हैं और उनके साथ कांजीरो मुमनोसके और कियन मोन भी आता है और वो लोग भी वहाँ पर राइजो को ही ढूंडने आये थे तो मतलब तुमनों सोचो क्या सिचुएशन हुआ होगा वहाँ पर स्ट्रो हैट्स उनको रोगते हैं कि यार राइजो का नाम मत लेना और राइजो के बारे में तो पूछना ही मत बट कियन मोन जाकर उनसे पूछता है कि राइजो कहां पर है जिसके reply में मिंक यह बोलते हैं राइजो इन सेफ ओ भाई, मतलब ये जो सीन था ना इसको देखने के पाद audience के मूँ से जाग निकल गया था मतलब वैयार ये scene सही में epic था इस scene को मिल ले हैं टोटल 6 votes और इसी लिए ये number 9 पे अपना जगा बनाता है लूफी नॉक्स आउट फिफ्टी थाउजन फिस्मैन वैसे तो सारे कॉंकर हाकी वाले movement epic ही होते हैं बट ये वाला कुछ ज़्यादा इस पेसल है तो यार इस scene में हमारे straw hats के उपर टोटल एक लाख लोग अटाक कर देते हैं एक लाख फिस्मैन उनके उपर अटाक कर देते हैं और हमारे straw hats के एक एक member को 10-10,000 लोगों को हराना पड़ेगा उनसे निपटने के लिए बट यहां पर लूफी आता है और अपना conquer हाकी से वो पूरे 50,000 लोगों को सीधा नौक आउट कर देता है और यार सच बताऊं तो यार जब मैं ये scene देख रहा था तो यार मैं अंदर से चिला रहा था कि यार लूफी यूज कर वो conquer हाकी यार यूज कर और जब वो यूज किया मेरा भाई जो मुझे मज़े मज़ा आया ना वो scene में वो मैं बता नहीं सकता इस scene को मिले है total seven votes और of course ये scene मज़ेदार था नमबर 7 जोरो काट स्पी का in half वैसे तो ड्रेसरोजा में जोरो पूरा टाइम खो ही गया था पर जब बात आती है fight के बारे में तब यार जोरो पीछे नहीं रह सकता अब यार इस scene में पीका attack करने वाला होता है king और वो उसके army की उपर और दूसरे तरफ जोरो ये अपना plan बताता है कि उसको बस किसी तरफ वहाँ पे भेज दो और वो सब चीज समाल लेगा और यार ये बनना literally उसको fake ही देता है वहाँ पे और यहाँ पे जोरो उड़तावा जाता है और पीका को एक ही blow में बीच से ही काट देता है और वहाँ पे जो भी लोग ये सब देख रहते उनका move फटा का फटा रह जाता है अब पीका अपना true form reveal कर देता है और जोरो उसको बड़ ही असानी से हरा देता है इस सीन को मिले हैं total 8 votes और यार 8 votes को देखके लग रहा है कि आप लोग ये सीन को बहुत ही enjoy कियोगे reminding that मेरे डिस्कॉर्ड में बस 65 ही मेंबर से तो यार 8 votes भी काफी है नंबर 6 challenging the world government तो यार अभी मामला थोड़ा परसनल है क्योंकि यहां पर हमारी straw hats की निको रॉबिन को CP9 capture कर लेती है जो की world government का top secret assassins में से एक है जिसके बाद लूफी अटाक कर देता है एनीज लॉबि में इस सीन में हमारे straw hats एक ही frame है और दूसरे तरफ CP9 और उनका leader span dam है यहां पर span dam उन्हें बताता है कि तुम लोग बहुत बड़ी गलती कर रहे हो ये पूरा world government है जिसके response में लूफी स्नाइपर किंग को बोलता है कि वो flag उड़ा दो और यहां पर स्नाइपर किंग पूरा flag जला देता है इस scene में हमें ये साफ दिखता है कि लूफी अपने crew member के लिए किसी से भी भीड़ जाएगा 9 votes के साथ ये scene number 6 पे आता है वैसे तो marine food art में काफी सारे iconic moments थे पर इस वाली की तो यार बात ही अलग है यहां पर लूफी एस को बचाने के लिए execution platform तक जाने की कोसिस करता है पर उसके सामने रहते हैं तीन admirals उसे पता है कि वो इनको नहीं हरा सकता पर अब वो इतना आ गया चुका है कि वो पीछे नहीं हर सकता ये कुछ उन scenes में से एक है जहां पर anime मांगा को बहुत अच्छी तरीके से adapt किया था standing against the three admirals ये कोई आम बात नहीं है इस scene को मिलें total 10 votes और ये number 5 पे आता है walk to arlong park तो यार ये scene अभी भी काफी famous है उस वक्त crew में सिर्फ 4 members थे पर ये पहली बारता जब वो लोग साथ में काम करते हैं इस scene में नामी लूफी से help मांगती है और लूफी अपना hat नामी को देता है और सीधा order कता है कि चलो आर लॉंग की band बजाते हैं और ये जो epic walk था ये एक तरह से हमारे लिए excitement बढ़ाने के लिए था कि finally अब आर लॉंग पिटने वाला है ये एक iconic moment था जहां पे side characters Johnny और Yosaku villagers को बताते हैं कि फिलाल अभी सिर्फ यही चार लोग हैं जो कि तुमारे village को बचा सकते हैं ज्यादा तर लोगों के लिए ये वो part रहता है जहां से उन्हें one piece का epicness समझ में आता है ये scene number 4 पे आता है और इसको मिले हैं 10 votes तो यार जैसा कि हम लोग जानते हैं कि one piece world में celestial dragons god type के लोग रहते हैं जो लोग आम लोगों को बिलकुल कचड़ा समझते हैं तो यार यहाँ पे लोग fishman को काफी hate करते हैं और जैसे ही ये पता चलता है कि हाची भी एक fishman है तो यहाँ पे सेंट चारलोस उसे suit कर देता है अपनी gun से अब क्योंकि ये सब लोफी के सामने होता है तो वो सीधा चारलोस के तरफ बढ़ने लगता है पर हाची उसको रोकता है और बताता है कि वो ये deserve करता है तो उसको बचाने की कोई जरूरत नहीं है पर यहाँ पर लूफी को कोई फर्क नहीं पड़ता है और वो सीधा चार्लोस को मुँ में एक पंच मारता है और यार यह एक ऐसा मुमेंट था जिसके लिए फैंस काफी देर से वेट कर रहे थे और लूफी जो पंच मारा वो काफी सैटिस्फाइंग था इस सीन को मिलने टोटल 12 वोट्स और यह नमबर 3 पे अपना जगा बनाता है तो यार मरीन फोर्ड आर्क का एक और मुमेंट वैसे तो इस मुमेंट को इस लिस्ट में होना ही था तो यार वार आफ दा बेस्ट में सैंक्स आता है और वार को रुकवाता है और यह चीज़ काफी अपिक है क्योंकि यह काफी अनेक्सपेक्टेड था सैंक्स कहता है वो यहाँ पे वार रुकवाने आया है और अगर अभी भी किसी को लड़ना है तो आ जाओ जिसके बाद अफकॉर्स कौन लड़ना चाहेगा यहाँ पे फलीट एडमिरल सेन गोकु भी यह मान लेता है कि हाँ अब वोलो तो जीती चुके हैं और अब कोई फायदा नहीं है आगे खुन खराबा करके और अब फाइनली यह वार खतम हो जाती है और अगर सोचा जाए तो सैंक्स अगर यहाँ पे नहीं आता तो साइद लूफी जिन्दा बचके नहीं जा पाता और बहुत से लोग मारे भी जाते इस सीन को मिले हैं टोटल 14 वोट्स जो की यार सही में इंप्रेसिव है खैर यह नमबर 2 पे है नमबर 1 पे है यार जोरो सैक्रिफाइज गेको मोरिया और उसके आर्मी को हराने की वज़े से सारे स्ट्राइट्स काफी जादा ठक जाता है और लूफी अनकॉंसियस रहता है लेकिन तबी वहाँ पे एक और वारलोड आ जाता है जिसके बाद वो लोग अपना पूरा ट्राइ करते हैं पर उसको नहीं हरा पाते हैं जिसके बाद जोरो अपने गुठनों पर आता है और अपने कैप्टन और अपने क्रू के लिए वो अपना जान देने के लिए तयार हो जाता है वो कहता है कि लूफी को जाने दो उसके बदले वो अपना जान दे देगा ये सब देखकर कुमा जोरो को एक और चांस देता है और वो लूफी का सारा पेन एक बबल में ट्रांसफर करता है और Zoro को कहता है कि तुमें ये सारा दर्द लेना होगा और सायद तुम ये सर्वाइव ना कर पाओ पर Zoro किसी तरह इस चीज को सर्वाइव कर लेता है और जब Sanji उसको बाद में ढूंडता है और देखता है कि वो पूरी तरह से खून में लपटा हुआ है जब Sanji उससे कहता है कि यहाँ पर क्या हुआ था Nothing happened मतलब यार कोई बंदा कितना ज़्यादा badass हो सकता है तुम लोग यहाँ पर देख सकते हो यार इस moment का epicness और बढ़ जाता है जब तुमें ये पता चलेगा कि लूफी को अब तक इस चीज के बारे में नहीं पता तो यार तुम लोगों ने इस moment को total 17 votes दिये हैं जिसकी वज़े से ये number 1 पर आता है तो यार comment से बताओ कि तुमें ये voting वाला system कैसा लगा और अगर वीडियो पसंद आयो तो तुमें पता है like करना है, share करना है अपने one piece दोस्तों के साथ और यार जो लोग नए हैं वो लोग जाकर मेरे पूरानी वीडियो देखो और तुमें बताओ तुमें कैसी लगती है पसंद आती है तो यार subscribe करदेना तुमें ऐसी one piece related वीडियो मिलते रहेंगे तो हाँ, अब मुझे भी जाना होगा क्योंकि यार life में ऐसा ही होता है जो आता है उसको जाना ही पड़ता है तो मैं भी जाता हूँ तुमसे मिलता हूँ मैं next वीडियो में तब तक के लिए बाई तुमसे बाई